एक बार फीर कोरोना वैश्विक महामारी पर बात करने के लिए आपके बीच आया थी 22 मार्च को जनता करिफ्यू का जो संकल्प हमने लिया था एक राष्ट के नाते उसकी सिध्धी के लिए हर भारतवासी ने पूरी संबेदन सिल्ता के साथ पूरी जिम्मेदारी के साथ अपना योगदान दिया बच्चे बुजूर छोटे बड़े गरी मद्यम हर वर्क के लोग हर कोई परिक्षा की इस घड़ी में साथ जनता कर्फ्यू को हर भारतवासी ने सफल बनाया एक दिन के जनता कर्फ्यू से भारत ने दिखा दिया कि जब देश पर संकट आता है जब मानवता पर संकट आता है तो किस प्रकारते हम सभी भारतिया मिल करके एक जुड़ होकर उसका मुकाबला करते हैं आप सभी जनता कर्फ्यू के लिए उसकी सफलता के लिए प्रसंसा के पात्र है साथियों आप कौरोना वैस्विक महामारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिती को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं आप यह भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महामारी ने बिलकुल बेवस कर दिया है ऐसा नहीं है कि यह देश प्रयास नहीं कर रहे हैं यह उनके पास संसाधनों की कमी है लेकिन कोरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तैयारियां और प्रयासों के बावजूद इन देशों में चनवती बढ़ती ही जा रही है इन सभी तेशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्स भी यही कह रहे हैं किस वैश्वीक महमारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टंसिंग यानी एक दूसरे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को फैलने से रोकना है तो उसके संक्रमण की जो साइकिल है उस साइकिल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत पहमी में है कि सोशल डिस्टंसिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवशक है ये सोचना सही नहीं सोशल डिस्टंसिंग हर नागरिक के लिए है हर परिवार के लिए है परिवार के हर सदस्ट के लिए है प्रधान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों की लापरवाही कुछ लोगों की गलत सोच आपको आपके बच्चों को आपके माता पिता को आपके परिवार को आपके दोस्तों को और आगे चल करके पुरे देश को बहुत बड़ी मुश्किल में जोग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पढ़ सकते है और ये कीमत कितनी चुकानी पढ़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्ट्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिल्णे करने जा रहा है आज राद आज राद बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिये पूरे देश में आज राद बारा बजे से संपूर देश में संपूर लोकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रहे हैं देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाउं, हर कस्पे, हर गली, मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है यह एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाब निरनायक लड़ाई के लिए यह कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तोर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश की हर राचे सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है और इसलिए मेरी आप से प्रार्थना है और मैं हाद जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी सब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया है आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्प्पून है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वायरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत अहम है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 सांग पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगा और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हैं और मैं बाल जाएगा